दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। NewsClick के कार्यक्रम आज की बात में आपका स्वागत है और आज हम जैसा पूरा देश डिस्कस कर रहा है, जम्मू कश्मीर पर फिर बात करेंगे।
कि ये सदन अनुच्छेद 370 3 के अंतर्गत भारत के राष्ट्रपति द्वारा जारी की जाने वाली निम्नलिखित अधिसूचनाओं की सिफारिश करता है। संविधान के अनुच्छेद 303 70 3 के अंतर्गत भारत के संविधान के अनुच्छेद 370 के खंड एक के साथ पठित अनुच्छेद 370 के खंड तीन द्वारा प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए राष्ट्रपति संसद की सिफारिश पर यह घोषणा करते हैं कि यह दिनांक जिस दिन भारत के राष्ट्रपति द्वारा इस घोषणा पर हस्ताक्षर किए जाएंगे और इस सरकारी इसको इसे सरकारी गैजेट में प्रकाशित किया जाएगा, उस दिन से अनुच्छेद 370 के सभी खंड लागू नहीं होंगे सिवाय खंड एक के।
जम्मू कश्मीर का जो ARTICLE 370 जो भारत के संविधान में उसके मुतल्लिक जो शामिल किया गया था, उसी ARTICLE 370 के क्लास वन की रोशनी में महामहिम राष्ट्रपति का जो प्रेसिडेंशियल ऑर्डर कल जारी हुआ, उसके बाद ARTICLE 370 में एक क्लास यानी शुरू का क्लास जो है उसको छोड़कर सारे क्लास जो खासकर जो डील करते हैं जम्मू कश्मीर को स्पेशल स्टेटस यानी विशेष स्थान, विशेष श्रेणी राज्यों में देने के जितने प्रावधान हैं वो सब खत्म हो गए, हो जाएंगे जिस दिन यह प्रॉपर कानून बन जाएगा और पार्लियामेंट से पारित हो जाएगा। राज्यसभा ने पारित कर दिया है, लोकसभा आज पारित करेगा, फिर ये एक कानून की शक्ल में सामने आएगा। 367 जो आर्टिकल है जो इंटरप्रिटेशन का है और जम्मू कश्मीर के कॉन्टेक्स्ट में वह इंटरप्रिटेशन करता है, उसे भी उसकी रोशनी में ये सारे चेंजेस लाए गए हैं। अब सवाल उठता है कि 35A और 370 सबसे मुक्ति मिल गई। यही नहीं, जम्मू और कश्मीर को जो विभाजित किया गया है, जो प्रस्ताव, जो संकल्प है, जिसका पारित होना अब अवश्यंभावी है, उसके मुताबिक जम्मू कश्मीर जो सूबा है, जो सरहदी सूबा भारत का है, वह अब दो खंडों में विभाजित होगा। मैंने सुना है कि पहले तीन खंडों में बांटने की बात थी, लेकिन बाद में आरएसएस और BJP के अंदर ही एक ऐसी लॉबी थी जिसका मानना था कि जम्मू को अलग सूबा बनाने से कश्मीर वैली पूरी तरह मुस्लिम डोमिनेटेड एक रीजन जो सरहद का होगा, उससे मुश्किलें पैदा हो जाएंगी, इसलिए जम्मू और कश्मीर को एक रखा जाए। तो अभी जो प्रावधान किया गया है कि जम्मू और कश्मीर में Ladakh को Union territory के रूप में, केंद्र शासित क्षेत्र के रूप में अलग कर दिया जाएगा।
और श्रीनगर जो राजधानी है, यानी जम्मू, जो KASHMIR है और जो जम्मू है, इन दोनों क्षेत्रों को मिलाकर जम्मू और KASHMIR एक राज्य होगा। लेकिन ये भारत के 29 राज्य जो अभी तक थे उन जैसा राज्य नहीं होगा। ये अब 28 राज्य भारत के हो जाएँगे। और जम्मू और KASHMIR नाम का जो सूबा होगा, दरअसल वो केंद्र शासित क्षेत्र होगा। फर्क ये होगा कि जम्मू और KASHMIR के पास एक विधानसभा भी होगी, Ladakh के पास विधानसभा नहीं होगी। जम्मू और KASHMIR जो केंद्र शासित क्षेत्र होगा नए संशोधन के बाद, उसमें लेफ्टिनेंट गवर्नर अब होगा। अभी जो Satya Pal Malik साहब हैं, अगर उन्हीं को कंटिन्यू करेगी ये सरकार, तो अब वो गवर्नर से लेफ्टिनेंट गवर्नर हो जाएँगे, यानी उनका भी डिमोशन हो जाएगा। तो जिस राज्य के बारे में संविधान संशोधन की एक तरह से मंजूरी या उसकी पूर्व स्वीकृति लेकर ऑफिशियल ऑर्डर, प्रेसिडेंशियल ऑर्डर निकला है, वह गवर्नर साहब भी अब डिमोट हो जाएँगे। दिलचस्प बात यह है कि जो सूबा भारत का, अब ये बड़ा दिलचस्प है और बहुत ही हिस्टोरिकल है कि भारत का जो सूबा पूरे देश में सर्वाधिक स्पेशल स्टेटस जिसका था, जिसके पास स्वायत्तता के कई अधिकार थे, वही सूबा सबसे कम अधिकारों वाला होगा। यानी दिल्ली की अरविंद केजरीवाल सरकार की तरह हमेशा ये हाय तौबा वहाँ मचता रहेगा कि उनके पास तो कोई अधिकार ही नहीं है। जो भी चुना जाएगा, जो भी असेंबली को लीड करेगा, विधानसभा में जिसका बहुमत होगा, जो सरकार भी बनाएगा, उस सरकार के पास वैसे अधिकार नहीं होंगे जैसा प्रदेशों की सरकारों के पास आमतौर पे होते हैं। तो इस कदर 370 को चेंज किया गया है। जो वास्तविक मकसद था ARTICLE 370 का, वो मकसद खत्म हो जाएगा, वह भारत के संविधान से विलुप्त हो जाएगा, जो संकल्प पेश किया है भारतीय जनता पार्टी ने। और ये कोई नया संकल्प उनका नहीं है, ये कोई नया प्रस्ताव नहीं है जो उन्होंने सरकार में पास कराना चाहे। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ बहुत पहले से इसकी पैरवी करता रहा है। जब जनसंघ नाम की पार्टी बनी थी, उसने भी ये बात की थी। भारतीय जनता पार्टी जब आई जनसंघ का एक नया अवतार लेकर, तब भी उसने कहा। तो कुल मिलाकर ये माना जा सकता है कि भारत की आज़ादी की लड़ाई में जो दल शामिल थे, जो इस देश को आज़ाद कराने, एक नया राष्ट्र बनाने का प्रयास जो कर रहे थे, उन सभी राजनीतिक विचारधाराओं और दलों को दरकिनार कर भारतीय जनता पार्टी ने अपना एजेंडा भारत के ऊपर न केवल ठोका है, बल्कि जम्मू कश्मीर को भी उन्होंने पूरी तरह उसकी ऐतिहासिकता को, उसके भूगोल को, उसकी पूरी राजनीति को बदल दिया। भूगोल भी, माफ कीजिएगा, क्योंकि अब जम्मू कश्मीर उस तरह का सूबा नहीं होगा जिस तरह का वो अब तक रहा है।
इसमें दोस्तों कई सवाल उठते हैं और इन सवालों पर बहुत कम डिस्कशन हुआ है अब तक। पहली बात तो यह है कि पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर को लेकर भारत की पार्लियामेंट में जो बार बार रेजोल्यूशन हमने किया, हम बार बार ये दावा करते रहे हैं कि पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर यानी पाक के हिस्से में जो कश्मीर है, जो कब्जे में कश्मीर है, वो भी हमारा है, जिसका सदर मुकाम मुजफ्फराबाद है। लेकिन क्या अब पाक अधिकृत कश्मीर पर हमारा दावा उतना पुख्ता रहेगा? क्योंकि हम तो जम्मू कश्मीर अब एक सूबा ही उस तरह से नहीं रहा, वो एक Union territory हो गया और Ladakh एक अलग Union territory हो गया। तो ऐसी स्थिति में पीओ को POK को के लेकर, पाक अधिकृत कश्मीर को लेकर जो भारत का अब तक दावा रहा है, क्या मैं सवाल पूछ रहा हूं, अब तक चूंकि संसद में इस सवाल को किसी ने एड्रेस नहीं किया, न तो माननीय गृह मंत्री ने, न तो प्रधानमंत्री ने, न तो किसी और मंत्री ने, तो सरकार की तरफ से अब तक ये सफाई नहीं आई है कि पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर को लेकर अब क्या इम्प्लीकेशन होंगे इस फैसले के। एक तो ये सवाल मैं आप दर्शकों के सामने उठाना चाहता था। और दूसरा जो महत्वपूर्ण मुद्दा साथियों मैं उठाना चाहता हूं आपके सामने है, वह है इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन से ARTICLE 370 का जो रिश्ता रहा है उसकी क्या स्थिति होगी, उसका क्या वजूद होगा। क्योंकि भारत के संविधान में ARTICLE 370 जो लाया गया, उस 370 की जो जड़ें हैं, उसका जो मुख्य कारण है वो है इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन, जो भारत का, भारत के अंदर जो जम्मू कश्मीर सूबे का जो सम्मिलन हुआ, ये जो सम्मिलन है जिस पर महाराजा हरि सिंह ने 26 अक्टूबर 1947 को साइन किया और जिसके कुछ ही घंटे बाद 27 अक्टूबर 1947 को लॉर्ड माउंटबेटन, जो उस समय भारत के गवर्नर जनरल थे, उन्होंने भारत की सरकार की तरफ से साइन किया था। तो ये जो अमली जामा पहनाया गया भारत में जम्मू कश्मीर के विलय को, उसकी जो तीन धाराएं खासकर सिक्स, सेवन और एट, ये तीन जो उसकी जो धाराएं हैं वो क्या, उनका उनका क्या रूप होगा जम्मू कश्मीर के स्टेटस के हिसाब से जो आज ARTICLE 370 के खात्मे के बाद बनेगा, एक बड़ा प्रश्न है। तो हमारा ये कहना है, और एक बहुत ज़रूरी कानूनी संवैधानिक सवाल मैं आपके समक्ष उठाना चाहता हूं, क्योंकि भारत की सरकार ने अभी तक इसका जवाब पार्लियामेंट में लंबे अपने भाषण के बावजूद माननीय गृह मंत्री के वक्तव्य से इसका जवाब नहीं मिलता है कि ARTICLE 370 के इस रूप में न होने के बाद जम्मू कश्मीर जो सूबा होगा, केंद्र शासित जम्मू कश्मीर, उसका इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन के आर्टिकल धारा 6, 7 और 8 में जो बातें कही गई हैं उनको एड्रेस करने का क्या मैकेनिज्म होगा।
ये दूसरा सवाल। तीसरा सवाल मैं गृह मंत्री अमित शाह जी के एक वक्तव्य के कॉन्टेक्स्ट में आपके सामने रखना चाहता हूं। गृह मंत्री से लेकर प्रधानमंत्री तक, आरएसएस के चीफ से लेकर भारतीय जनता पार्टी के तमाम नेता सिर्फ आज नहीं लगातार कहते रहे हैं कि ARTICLE 370 एक टेम्पररी प्रावधान है, एक अस्थायी प्रावधान है भारत के संविधान में, लिहाजा उसको खत्म करने से भारत के संविधान का कुछ भी नहीं बिगड़ता है, कुछ भी ऐसा गैर कानूनी गैर संवैधानिक नहीं होता है। और दिलचस्प बात यह है कि जब कल कहा गया संसद में तो उसकी अनुगूंज पूरे देश में गई। आज गली गली, चौराहे पर, सड़क पर, यहाँ तक कि टहलते हुए पार्क के लोग, जिनको भारत के संविधान को देखने का भी शायद मौका कभी न मिला होगा, जिनको ARTICLE 370 कभी जिन्होंने पढ़ा ही नहीं होगा, जिन्होंने शायद जम्मू कश्मीर का भी नक्शा न देखा हो या जम्मू कश्मीर कभी गए भी ना हो, ऐसे लोग भी कह रहे हैं अरे साहब ARTICLE 370 तो टेम्पोररी थी, उसको हमारी सरकार ने खत्म करके बहुत अच्छा किया, अब हम जमीन खरीदेंगे, बंगला खरीदेंगे, वहां पर फार्म हाउस बनाएंगे और अंबानी अदानी भी जाएंगे, बहुत सारा मजा आएगा, बहुत सारी नौकरियां बाहर वालों को मिलेंगी। तो बहुत सारी जो खुशी जाहिर की जा रही है उसमें यह सवाल अभी तक अनुत्तरित है कि भाई 370 तो मान लीजिए आप उसको ख़त्म किए, और लेकिन आप जो बार बार टेम्पोररी कह रहे हैं उसका क्या मतलब है? दोस्तों मैं आपको ज़रूर इसका जवाब देना चाहता हूं। यहाँ मैं सवाल नहीं कर रहा हूं, सवाल का जवाब दे रहा हूं। और वो ये कि ये बात सही है कि जब ये आर्टिकल शामिल की गई थी, और ये आर्टिकल शामिल की गई थी भारत के संविधान में 17 अक्टूबर 1949 को, काफ़ी डिस्कशन हुआ था, और डिस्कशन के बाद जब इसको शामिल किया गया था तो उस समय संविधान सभा में श्यामा प्रसाद मुखर्जी, मौजूदा भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के आराध्य देव, उनके आराध्य नेता, वो मौजूद थे। उन्होंने विरोध नहीं किया था ARTICLE 370 का। उन्होंने ARTICLE 370 का विरोध 1950 के बाद करना शुरू किया, खासकर जनसंघ जब बनी 51 के आसपास तब, और इसके बाद 52, 53 में हम जानते हैं कि उन्होंने अभियान चलाया। लेकिन उस वक्त संविधान सभा में जो टेम्पररी शब्द जोड़ा गया था उसकी वजह यह थी कि अभी तक जम्मू कश्मीर की संविधान सभा ने बैठ करके फैसला नहीं किया था, उसको उस पर छोड़ा गया था कि वो ARTICLE 370 को रिटेन करेगी, वो डिलीट करेगी, उसे अमेंड करेगी। जब संविधान सभा जम्मू कश्मीर की बैठी उसने उसको रिटेन किया, उसको उसने अमेंड नहीं किया, उसको उसने डिलीट नहीं किया, और वो 1956 में खत्म हो गई। संविधान सभा जम्मू कश्मीर की उसने अपना काम खत्म कर लिया 1956 में।
और इस तरह जिसको टेम्पररी कहा गया वो परमानेंट शक्ल में आ गई। जम्मू कश्मीर के बहुत सारे लोग ये भी कहते हैं कि संविधान सभा में जब ये बात की गई थी तो मिस्टर अयंगर, हम सब जानते हैं कि ARTICLE 370 के मुख्य जो प्रारूपकार हैं, जो उसको लिखने वाले हैं, वो अयंगर साहब थे। और अयंगर साहब हम सब जानते हैं कि नेहरू कैबिनेट में बाद वो पोर्टफोलियो के बगैर मंत्री थे। इसके बाद उनको रेल मंत्री भी बनाया गया था। बहुत पढ़े लिखे व्यक्ति थे, संवैधानिक और कानूनी मानों के मामलों के जानकार थे। उन्होंने, माना जाता है, बहुत सारे जम्मू कश्मीर के जो एक्सपर्ट्स हैं कहते हैं कि एक कारण ये भी था टेम्पररी लिखने का, क्योंकि अभी जनमत संग्रह का जो मामला था वो पेंडिंग था और माना यह जा रहा था कि जनमत संग्रह के बाद चूंकि हालात बदलेंगे इसलिए टेम्पररी शब्द जोड़ा जा सकता है और अगर नहीं भी बदलेंगे तो भी उसको बाद में परमानेंट या टेम्पररी किया जा सकता है। लेकिन दोस्तों 1967 से लेकर 2018 तक हाई कोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट में बहुत सारे मामले गए कि ARTICLE 370 टेम्पररी प्रावधान है तो इसको ख़त्म क्यों नहीं किया जाता। लेकिन हर कोर्ट ने यही कहा कि टेम्पररी शब्द जो जुड़ा था वह अब परमानेंट शक्ल ले चुका है, अब इसको टेम्पररी नहीं कहा जा सकता। तो माननीय गृह मंत्री अमित शाह ने राज्यसभा में और लोकसभा में जो बार-बार बातें ये कही हैं कि ये टेम्पररी प्रावधान था इसलिए हम इसको ख़त्म कर रहे हैं, वो वैधानिक रूप से संवैधानिक स्तर पर कानूनी तौर पे वास्तविक नहीं है, सही नहीं है और इसका कोई आधार नहीं है। ये चौथा सवाल क्या है? चौथा सवाल यह है कि माननीय गृह मंत्री ने बहुत सारे लोग, खासकर ऐसे लोग भी, जैसा मैंने पहले कहा कि इन चीज़ों से अनजान हैं, वे लोग भी अब सरकारी जो बयानात आ रहे हैं टेलीविज़न चैनलों में, जो झोंझों और शोर के बीच, तमाम तरह की चीख पुकार के बीच जो बहस होती है, उन बहसों से जो चीज़ें सामने आ रही हैं उसके आधार पर कहते हैं कि साहब अब मिलिटेंसी तो ख़त्म हो जाएगी, अब जम्मू कश्मीर से आतंकवाद खत्म हो जाएगा, उग्रवाद खत्म हो जाएगा, सब कुछ ठीक हो जाएगा, फिर से जम्मू कश्मीर स्वर्ग बन जाएगा। अब मेरा ये कहना है कि हम सब चाहते हैं भारतवासी, दुनिया में कौन ऐसा बेहतर ढंग का सोच रखने वाला व्यक्ति होगा जो ये नहीं चाहेगा कि जम्मू कश्मीर जैसी खूबसूरत ज़मीन से आतंकवाद, उग्रवाद, अलगाववाद का हमेशा हमेशा के लिए उसका ख़त्म हो जाए, वो समापन हो जाए ये चैप्टर। लेकिन दोस्तों सोचने की बात है कि ये क्यों पैदा हुआ था। हम इसको इस डिटेल में जाने के पहले हम ये आपको बताना चाहेंगे कि मिलिटेंसी, आतंकवाद या उग्रवाद से ARTICLE 370 का क्या कोई रिश्ता है? बिल्कुल नहीं है। इससे बड़ा झूठ कुछ नहीं हो सकता है कि जम्मू कश्मीर में जो मिलिटेंसी, जो उग्रवाद, जो आतंकवाद है वो सिर्फ ARTICLE 370 से है। आर्टिकल 3, अब थोड़ा ठंडे दिमाग से सोचिए, ARTICLE 370 भारत के संविधान में शामिल होती है 17 अक्टूबर 1949 को, उन्नीस सौ उनचास को।
और जम्मू कश्मीर सूबे में आतंकवाद, उग्रवाद की शुरुआत कब होती है? 1990 के आसपास। कितने वर्ष बाद? 40 वर्ष से भी ज़्यादा बाद, यानी चार दशकों तक जम्मू कश्मीर आतंकवाद, उग्रवाद से मुक्त रहा, ARTICLE 370 के बावजूद भी। क्यों? ARTICLE 370 के बावजूद वहाँ कुछ भी ऐसा नहीं हुआ, बेहतर काम हुए। ARTICLE 370 अगर ना होता तो जम्मू कश्मीर में यकीनन लैंड रिफॉर्म्स, भूमि सुधार जैसा क्रांतिकारी कदम शेख मोहम्मद अब्दुल्ला की सरकार नहीं उठा सकती थी। पूरे भारत में पहला लैंड रिफॉर्म्स, गरीबों को, खेत मजदूरों को, खेतिहर लोगों को जमीन देने का काम सबसे पहले केरल, बंगाल से भी पहले जम्मू कश्मीर में शुरू हुआ था। इसको इस देश में कोई बताने वाला आदमी आज नहीं है। माननीय गृह मंत्री ने कल भाषण में ये भी कहा कि जम्मू कश्मीर बड़ा दुखी समाज है, बहुत बहुत बेकारी है, बहुत परेशानी है, बहुत गरीबी है। आप अपने ही आंकड़े देख लीजिए। जम्मू कश्मीर आज की भी तारीख में असमानता का अगर ग्राफ देखा जाए, गैर बराबरी का भी ग्राफ देखा जाए, तो भारत के कई राज्यों से बेहतर स्थिति में है। आप अगर जम्मू कश्मीर में आप ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स से लेकर तमाम चीज़ों, ठीक है, बहुत अच्छा नहीं है, वो केरल की स्थिति में नहीं है, हम ये मानते हैं, लेकिन बहुत सारे मामलों में खासकर जो जनरल क्राइम होता है उस मामले में यूपी बिहार जैसी हालात नहीं है। जनरल क्राइम की बात मैं कर रहा हूं, मिलिटेंसी रिलेटेड अगर क्राइम को छोड़ दिया जाए तो। सच यह है कि हम स्वतंत्रता में, स्वायत्तता में यकीन नहीं करते। हम किसी तरह का इंडिपेंडेंस नहीं देना चाहते, किसी तरह की ऑटोनॉमी किसी को नहीं देना चाहते, और ये एक खतरनाक ट्रेंड है दोस्तों। इन शब्दों के साथ आज की चर्चा का हम यहीं समापन करते हैं और ज़रूर इस कार्यक्रम पर आपकी राय, आपके सुझाव, आपकी शिकायत, आपकी आलोचनाओं का हम स्वागत करेंगे।